नमस्कार प्यारे बच्चों, welcome. प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के सेशन में। मैं Sumit Goyal आप सभी का आज के इस बेहतरीन सेशन में हार्दिक स्वागत करता हूं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, SSC CGL का एग्ज़ाम दोस्तों आपका एक दिसंबर से होने वाला है। और बच्चों, इस एग्ज़ाम के लिए आपके लिए रेगुलर बेस पे, डेली बेस पे एक एक प्रीवियस ईयर का शानदार सा पेपर आपको हम सॉल्व करवा रहे हैं। बच्चों, मैथ्स के पूरे 25 क्वेश्चंस, मैथ्स के बच्चों इन 25 क्वेश्चन की कंप्लीट सीरीज आपके लिए रोज कंटिन्यू बेस पे चल रही है। डेली दोस्तों आपके लिए हम एक एक प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व करवाते हैं और ये पेपर दोस्तों आपके आने वाले हर exam CGL, CPO, CHSL, MTS, steno, GD सबके लिए अत्यंत यूजफुल, सबके लिए बहुत आवश्यक है। तो प्यारे दोस्तों, प्रैक्टिस सेशन की इस सीरीज में मैथ्स का एक और इंपॉर्टेंट सा पेपर बेटा आज हम करने वाले हैं। रीजनिंग का पेपर बच्चों डेली आपको मिल रहा है अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर। रोज सुबह बच्चों आठ से लेकर नौ बजे अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर स्पेशल क्लास हमारी होती है, जिसमें 25 मिक्स प्रकार के सवालों का सॉल्यूशन करते हैं और इसमें बच्चों आपको प्रत्येक सवाल पर पोल भी दिया जाता है। पोल का मतलब आप जानते हैं बच्चे, ताकि रियल टाइम रैंकिंग के बिहाव पर आप देख पाएं कि क्लास के सैकड़ों हजारों बच्चों के बीच में आपकी परफॉर्मेंस क्या है, 25 में से आप कितने सवाल कर पाते हैं, कितनी देर में कर पाते हैं, क्लास में आपकी ऑल ओवर रैंक क्या आती है, ये सारी चीज़ें बेटा डिसाइड हो पाती हैं इस क्लास के थ्रू। तो आप लोग सुबह आठ से नौ इस क्लास को मस्ट ज्वाइन किया करें। और बेटा रीजनिंग की क्लास आपको अनअकैडमी पर, मैथ्स की क्लास आपको यूट्यूब पर इसी प्रकार डेली बेस पर मिलती रहेगी। तो बच्चों आज के पेपर को शुरू करते हैं। बहुत ही शानदार सा ये पेपर है, एसएससी का ये ओरिजिनल पेपर, एग्जैक्ट सवाल पेपर के पूछे हुए मैं आपको यहाँ करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। कर दीजिए ट्राई, क्या उत्तर बनना चाहिए। पहला सवाल दोस्तों बहुत ही आसान है, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। हर एक बालक का उत्तर बड़े ईमानदारी से, बड़े ठीक प्रकार से आना चाहिए। सात दूनी चौदह, ठीक है, चौदह गुणा सत्ताईस, लास्ट में आठ आएगा। बेटा सी आपके सवाल का उत्तर बनना चाहिए, सी आपके सवाल का उत्तर बनना चाहिए। देखिए, हालांकि पूरा कैलकुलेशन लंबे तरीके पे जाने की नीड नहीं है। एल्जेब्रा का आपने दोस्तों एक बड़ा ही बेसिक वाला कंसेप्ट सीख रखा है कि if a plus B plus C is equal to zero हो।
अगर दोस्तों ए बी सी का जोड़ जीरो होता है तो हम लोग ये जानते हैं A cube plus B cube plus C cube की वैल्यू जो आती है ये थ्री ए बी सी के बराबर आती है। ये एक बड़ा ही कॉमन सा फॉर्मूला है जो आपने अलजेब्रा में बहुत बार यूज करा होगा। अगर दोस्तों मैं ए की जगह पर लिख दूं सत्तर, बी की जगह पर लिख दूं बीस और सी की जगह पर माइनस नब्बे कर दूंगा, देखो जीरो बन रहा है, जी हाँ, ये वैल्यू सेटिस्फाइड हो रही है। तो इसका मतलब ये हो गया ए क्यूब सत्तर का क्यूब प्लस बी क्यूब बीस का क्यूब प्लस सी क्यूब, तो नब्बे का क्यूब करूंगा, ये माइनस नब्बे है, माइनस नब्बे है दोस्तों, माइनस नब्बे है, तो क्यूब करने पर माइनस ही बनेगा, तो ये माइनस नब्बे का क्यूब बन गया। ये जानकारी दोस्तों आनी चाहिए थ्री ए बी सी के बराबर। तो थ्री ए का मतलब सत्तर, बी का मतलब बीस और सी का मतलब माइनस नाइन्टी, ये ए बी सी के इक्वल आनी चाहिए। सात या इक्कीस दूना बयालीस, बयालीस सौ गुणा माइनस का नाइन्टी। आपको पता है आपका रिजल्ट तो नेगेटिव आएगा, तो पॉजिटिव बातों को ये जीरो को तो बनने की बात ही नहीं है। लास्ट में तीन जीरो भी आनी चाहिए बेटा, लास्ट में तीन जीरो भी आनी चाहिए। नौ दूनी अठारह का एक और ये सैंतीस, three seventy eight triple zero. C is the correct answer, C is the right answer. ये फॉर्मूला मैंने आपको लिखकर ऐसे साबित करके बताया, पेपर में आपको ये फॉर्मूला लिखना थोड़ी है, आपके तो दिमाग में ये बात होनी चाहिए कि if A plus B plus C is equal to zero then A cube plus B cube plus C cube is equal to three A B C. Very easy. चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। कल के पेपर में, यस्टरडे के पेपर में भी आपने कमोबेश इस प्रकार का सवाल देखा होगा। कल वाले, यस्टरडे वाले पेपर में भी लगभग लगभग इसी प्रकार का सवाल आपने देखा होगा, लगभग इस प्रकार का कंटेंट आपने ट्राई किया होगा। एक बार देख लेना जी उत्तर क्या बनना चाहिए, कितना आसान ये सवाल है। साधारण ब्याज पर एक निश्चित राशि छह सालों में उनसठ हजार दो सौ रुपये हो जाती है और दस सालों में बहत्तर हजार रुपये हो जाती है। हो जाती है का मतलब बच्चों ये अमाउंट दिया गया है, उस पर ब्याज की दर दो परसेंट ज़्यादा होती तो कितने सालों में सेवेंटी सिक्स थाउजेंड हो जाती, कितने सालों में सेवेंटी सिक्स थाउजेंड हो जाती। प्रिंसिपल भी ज्ञात करना पड़ेगा, रेट भी ज्ञात करनी पड़ेगी, तब जाकर अगली बात को ज्ञात कर पाओगे। समय लीजिएगा, बड़े आराम से ट्राई कीजिएगा, सब लोगों का उत्तर ठीक से आना चाहिए बेटा, सब लोगों का उत्तर ठीक से आना चाहिए। कंफ्यूजन किसी बात का नहीं है, बस कैलकुलेशन थोड़ी बहुत सवाल में है और इतना काम तो आप लोग कर ही सकते हैं।
आप लोग आवाज चेक कर रहा हूं, ठीक आ रही है ना? छह सालों में, सिक्स इयर्स में अमाउंट हो जाता है उनसठ हजार दो सौ रुपये। टेन ईयर्स में, दस सालों में अमाउंट हो जाता है बहत्तर हजार रुपये। बेटा ये दोनों ही अमाउंट है, ये दोनों ही अमाउंट है, इसका मतलब इनका जो डिफरेंस है, इनका जो डिफरेंस है कितना है दोस्तों? तो इनका डिफरेंस है दोस्तों साठ हजार में बारह हजार आठ सौ रुपये। ये जो बारह हजार आठ सौ रुपये एडिशनल आए हैं ना, ये चार साल का ब्याज है। ये बारह हजार आठ सौ रुपये जो एक्स्ट्रा आए हैं, ये चार साल का ब्याज आए। चार साल का ब्याज अगर इतना है दोस्तों, तो एक साल का ब्याज कितना आएगा? वन ईयर का जो ऐसा ही आएगा, ऐसा ही सिंपल इंटरेस्ट आएगा, ये आएगा बत्तीस सौ रुपये। तुम्हें ये पता लग गया कि एक साल का ब्याज बत्तीस सौ रुपये है। दोस्तों एक साल का ब्याज बत्तीस सौ रुपये, तो छह साल का, सिक्स ईयर का ऐसा ही कितना आएगा, छह साल का ब्याज कितना आएगा? तो ये आएगा उन्नीस हजार दो सौ रुपये। अब आपको ये बात पता थी कि सर ये वाला पैसा ना ये वाला पैसा, ये छह साल बाद अमाउंट है। अमाउंट का मतलब प्रिंसिपल भी है और इसमें ब्याज भी है। तो ब्याज तो इसमें उन्नीस हजार दो सौ रुपये है, तो प्रिंसिपल रहा होगा चालीस हजार रुपये। अगर दोस्तों इस क्वेश्चन में प्रिंसिपल पूछता चालीस हजार रुपये, चालीस हजार रुपये एक साल का ब्याज आ रहा है बत्तीस सौ रुपये। बेटा बत्तीस सौ ब्याज आने का मतलब रेट रह रही है आठ परसेंट, चार आठा बत्तीस, सीधा सीधा ज्ञात कर लो बेटा। रेट आठ परसेंट की है, चालीस हजार रुपये प्रिंसिपल है, ये कहानी हमें पता लग गई। अब तुम्हें सवाल कहता बड़े प्यार से कि अगर रेट दो परसेंट ज्यादा होती, अगर बच्चों रेट दो परसेंट फालतू होती, यानी रेट आठ नहीं, रेट अगर दस परसेंट होती, अगर रेट दस परसेंट होती तो कितने सालों में ये पैसा सेवेंटी सिक्स थाउजेंड बन जाता? दोस्तों कितने सालों में छिहत्तर हजार बन जाता? तो छिहत्तर हजार बनने के लिए छत्तीस हजार का ब्याज आना चाहिए। छत्तीस हजार का मतलब नाइन्टी परसेंट ब्याज आना चाहिए। बच्चों नाइन्टी परसेंट ब्याज तो नौ साल में आएगा, यानी आप यूं भी कह सकते हो कि एक साल में ब्याज बनेगा चार हज़ार और नौ साल में बनेगा छत्तीस हज़ार। Thirty six thousand is the correct answer. सब लोग बड़ी ईमानदारी से बताओ बेटा। देखो सवाल में जोड़ तोड़ कई बार करना पड़ेगा, लेकिन मुश्किल नहीं है, सवाल मुश्किल नहीं है, पेपर का पूछा हुआ सवाल है। सिंपल इंटरेस्ट के इसी प्रकार के क्वेश्चन आजकल एग्जाम में ट्रेनिंग वाले मोड पर हैं। ये वाले सवाल बेटा खूब दिए जा रहे हैं। तो अगर ये जानकारी आपको समझ में आई तो बता दीजिए एक बार। अगर आप इस पॉइंट को समझ पाए तो इन्फॉर्म कर दीजिए कि हाँ ये वाली बात मेरे लिए क्लियर है, इस बात को अपन ट्राई कर पा रहे हैं। एक साल का ब्याज चार हज़ार रुपये और नौ साल का ब्याज छत्तीस हज़ार रुपये, चालीस हज़ार रुपये प्रिंसिपल, छत्तीस का ब्याज, और ये सेवेंटी सिक्स बन जाएगा बिना कोई दिक्कत के। ये डेटा तुम्हें ठीक से दिखाई नहीं पड़ेगा ना, चलिए मैं डेटा तुम्हें बताने की कोशिश कर देता हूँ। ये सवाल कल भी आया था बेटा। ये फर्स्ट वाली जगह पे लिखा हुआ है दो सौ, यहां लिखा हुआ है दो सौ पच्चीस, यहां लिखा हुआ है डेढ़ सौ, यहां लिखा हुआ है ढाई सौ, ये है टू सेवेंटी फाइव, ये है दो सौ, ये है वन सेवेंटी फाइव, ये है टू सेवेंटी फाइव, ये है तीन सौ और ये है तीन सौ पच्चीस। ईयर की बात करोगे, ईयर भी दिखाई पड़ रहा है आपको बेटा? नहीं पड़ रहा, देख लो ये 2014 है, ये 2015 है, ये 2016 है, ये 2017 है और ये 2018 है। 2014 और 17 में देखिए ब्लू कलर में कार ए की बात हो रही है और रेड कलर वाला कार बी की बात कर रहा है, ये भी आपको बता दें। चौदह और अठारह में ए प्रकार की कारें, चौदह में और अठारह में ए प्रकार की कारें, तो इसमें है 200 और उसमें है 300, 200 और 300 हो गया 500 अनुपात। 15 और 17 में बी, 15 में 250 और 275, ये 525। इनको अगर 25 से काटेंगे, 25 दूनी 50, 25 दूनी 50, एक, बीस अनुपात इक्कीस अनुपात बन गया। डीआई के सवाल बच्चों पेपर में इजी ही आते हैं, बस ये जानकारियां आपको ठीक से देखनी आनी चाहिए। डीआई के सवाल टफ नहीं होते हैं।
मंथली एक्सपेंडिचर दिया है एक फैमिली का, विभिन्न मदों पर एक परिवार का खर्चा आपको डिग्री में बताया, डिग्री में बच्चों डिग्री में बताया गया है और परसेंटेज में पूछा है। देखिए डिग्री में आप जानते हैं पूरा पूरा डिग्री में आता है 360 डिग्री और परसेंटेज में आता है 100। तो परसेंटेज में आपको जानकारी चाहिए, परसेंटेज में आपको जानकारी चाहिए। बहुत आसान सवाल है दोस्तों। मकान रेंट पर कह रहा है, किराए पर कितना खर्चा करता है, रेंट पर खर्चा कर रहा है 60 डिग्री, रेंट पर खर्चा कर रहा है 60 डिग्री, 60 डिग्री कितने में से, 360 में से। इसका मतलब एक बटा छह और परसेंटेज वैल्यू अगर बात करते हैं एक बटा छह का मतलब होता है सिक्सटीन टू बाई थ्री, सोलह सही दो बटा तीन percent, sixteen two by three percent, सोलह सही दो बटा तीन। ये बता दो भैया, ट्रायंगल का सवाल है, पांचवा सवाल है, बहुत आसान सा प्रश्न है, तुम्हें घबराने वाले सवाल में कोई बात ही नहीं है। <coughs> एक समकोण त्रिभुज की दो लंबवत भुजाओं के बीच का अंतर है 17, क्षेत्रफल है 84, त्रिभुज का परिमाप ज्ञात करना है। 17 का अंतर तो थोड़ा बहुत समझ भी लोगे आप, थोड़ा बहुत मामला तो समझ भी लोगे बेटा। 17 से ट्रिपलेट याद है ना, ट्रिपलेट जैसे 3 4 5, 12 5 13, 15 8 17, 24 7 25, देख सकते हो ऐसा। परिमाप बताओ बेटा फटाफट सब बच्चे, जो भी बच्चे क्लास देख रहे हैं साथ साथ पढ़ रहे हैं बेटा, आप सब मुझे बताइएगा कि टोटल क्या आपके हिसाब से परिमाप होना चाहिए। What should be the perimeter of the triangle. नहीं आया आंसर। सुनो सुनो बेटा सुनो, एक राइट एंगल ट्रायंगल है, एक समकोण त्रिभुज है, इसकी जो लंबवत भुजाएं हैं, परपेंडिकुलर साइड है बेटा, इनमें 17 डिग्री का डिफरेंस है। तो 17 का डिफरेंस देखकर आप ये 7 और ये 24 मान सकते हो। 24 7 25 का बच्चों एक होता है ट्रिपलेट। राइट एंगल ट्रायंगल में 24 7 25 का होता है ट्रिपलेट। 24 और 7 में डिफरेंस 17 का है और एरिया भी दिया हुआ है 84। एरिया का फॉर्मूला होता है एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई। तो अगर मैं इस बात को भी समझता हूं, देखो एरिया भी 84 आ रहा है, इसका मतलब ये वैल्यू पूर्ण रूप से सेटिस्फाइड कर रही है। और अगर ये वैल्यू सेटिस्फाइड कर रही है तो बच्चों परिमाप आपके ट्रायंगल का 24 और 25 उनचास और 7 कितना आएगा छप्पन, 56 हम लोग अपना उत्तर बता देंगे। लेकिन सर ये बात मान लो कि मैं एकदम से नहीं कर पाया, मेरे माइंड में 24 7 25 एक ट्रिपलेट नहीं आता या कोई बड़ी संख्या नहीं याद है, तो क्या करेंगे, तरीका क्या होगा? देखो ऐसे में आप ज्ञात कर लेंगे बेटा। आप एक साइड को x मान लो, एक को x प्लस सेवनटीन मान लो, क्या दिक्कत आ रही है? एरिया तुम्हें दिया हुआ है 84, एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, एक बटे दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई दिया हुआ है 84। आपने कहा दो से उधर गुणा करेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस सत्रह एक्स माइनस वन सिक्सटी एट बराबर जीरो। दो ऐसी संख्याएं बताइए, गुणा करेंगे तो आएगा 168 माइनस का, जोड़ेंगे तो 17, तो आप कहना जी 24 और 7, ये माइनस का सात एक्स माइनस वन सिक्सटी एट बराबर जीरो। बच्चों x इनमें से कॉमन ले लिया, एक आ गया x प्लस चौबीस, माइनस सात कॉमन लोगे, एक आ जाएगा x प्लस चौबीस बराबर हो जाएगा जीरो। एक वैल्यू बनेगी x की माइनस की चौबीस और एक वैल्यू बनेगी x की सात। माइनस वाली वैल्यू कंसीडर करनी नहीं है क्योंकि भुजाओं की बात है, भुजाएं कभी नेगेटिव होती नहीं है। तो आपने कहा सर अगर मैं x को सात मान लूंगा तो सत्रह और सात कितना हो जाएगा चौबीस, सत्रह सात चौबीस और एक ये बन गया पच्चीस। ये लो बेटा, अब ये बात आपकी सेटिस्फाइड हो गई। आपने डायरेक्ट इसको तरीके से क्वाड्रेटिक इक्वेशन से भी सॉल्व कर लिया, तब भी आपके सवाल का उत्तर क्या बना है छप्पन। पर यह सब करने में आपका थोड़ा समय जाएगा बेटा, ये सब करने में आपको टाइम देना पड़ेगा और आपको केवल और केवल एक ही बात समझनी है, सर ट्रिपलेट याद करने हैं। ट्रिपलेट आपको सारे याद होने चाहिए। जो मैनमैन ट्रिपलेट अपने एसएससी वाले अक्सर यूज किया करते हैं वो है तीन चार पाँच छः आठ दस बारह पाँच तेरह पंद्रह आठ सत्रह चौबीस सात पच्चीस।
चौबीस, दस, छब्बीस, चालीस, नौ, इकतालीस, बीस, इक्कीस, उनतीस, साठ, ग्यारह, इकसठ। हालांकि ट्रिपलेट होते तो और भी बहुत सारे हैं, होते तो और भी बहुत सारे हैं, लेकिन इनका यूज ज्यादा आता है, तो ये आपको याद होने जरूरी है बेटा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, सवाल बेहद आसान है। बोडमास, और बोडमास में भी कई बार तो सवाल थोड़े कॉम्प्लेक्स भी आ जाते हैं, लेकिन ये सवाल बोडमास का एक आसान प्रश्न है बच्चों। ये एक बोडमास का आसान सवाल है, ये एक बोडमास की इजी जानकारी है। कर लिया होगा आपने। पांच माइनस पैंतीस में पांच का भाग दोगे सात गुणा पंद्रह एक सौ पांच बटा में हो गया दस। एक सौ पांच में से दस गए पिचानवे बटे दस, उत्तर आएगा माइनस का नौ पॉइंट पाँच। कई बार तो बोडमास के सवाल इतने बड़े बड़े आ जाते हैं और आज इतना आसान सा आ गया कि मतलब सवाल का नाम ही नहीं है। नौ क्रमागत संख्याओं का औसत बीस है। The average of nine consecutive numbers is twenty. Find the smallest number. इनमें से सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। बेटा नौ क्रमागत संख्याएं हैं, इनका औसत है बीस, नौ नंबर हैं लगातार, एवरेज कितना है बीस है। सबसे छोटी संख्या बतानी है आपको, स्मॉलेस्ट नंबर बताना है। क्रमागत का मतलब ये एपी में है। पांच, आठ। बच्चों अगर नौ नंबर की बात आती है, नौ संख्याओं की बात आती है और एवरेज की बात बोले ना, तो एवरेज उनका एकदम बीच का नंबर होता है ये वाला, तो बाकी सारे नंबर होंगे उन्नीस, अठारह, सत्रह और सोलह। आगे की बात करोगे इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, खत्म। सबसे छोटी संख्या पूछेगा सिक्सटीन, सबसे बड़ी संख्या पूछेगा चौबीस। और शायद तुम्हें यह बात भी याद है, मैंने आपको बताई भी थी, पहले और लास्ट का एवरेज भी बीस ही आएगा बच्चों, सेकंड और सेकंड लास्ट का एवरेज भी बीस ही आएगा, इनका भी बीस आएगा और ये भी बीस है, और इन सारी संख्याओं को मिलाकर भी एवरेज क्या बनता है बीस है। This is a concept of AP. बच्चों ये एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का सवाल था, एपी के कायदे का सवाल था ये। अगला सवाल।
ये देखो भैया कितना बढ़िया सवाल है। ऐसे सवाल आते हैं, बालक करता है चिंता का, ओ हो हो ये क्या आ गया। पेट्रोल की कीमत में पाँच परसेंट से तेजी आई, हमेशा ही आती है। बढ़ोतरी से पहले कीमत बयासी रुपए पर लीटर थी। एक आदमी हर महीने तीन हज़ार पैंतालीस किलोमीटर की यात्रा करता है, उसकी कार पंद्रह किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज देती है। पेट्रोल की कीमतों की वृद्धि के कारण आदमी की यात्रा पर मासिक व्यय कितने रुपए बढ़ गया, लगभग कितने रुपए का खर्चा हर महीने का बढ़ गया। ये सवाल तो भैया मेरे हिसाब से तीस सेकंड में हो जाएगा, तीस सेकंड में। हालांकि दस सेकंड तो नहीं कह सकता मैं, तीस सेकंड तो सवाल पे लग ही जाएंगे इतना कुछ पढ़ने में, सॉल्व करने में। दोस्तों पेट्रोल की कीमत है बयासी रुपए पर लीटर। कीमत, पेट्रोल की कीमत है, पेट्रोल की कीमत ये है दोस्तों 82 रुपीज पर लीटर। एक आदमी हर महीने 3045 किलोमीटर की यात्रा करता है। बड़ा अजीब आदमी, नाप तोल के चलता है पूरा। यहाँ तो हिसाब ही नहीं है कार कितनी चलती है। तीन हजार देखो उसे कितना तेल चाहिए हर महीने, सुनो, तीन हजार पैंतालीस किलोमीटर जाता है नाप के, और उसकी कार उसकी कार पंद्रह का माइलेज देती है। पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह या पैंतालीस, बेटा दो सौ तीन लीटर उसको तेल चाहिए महीने का। उस पर पेट्रोल की जो खपत है ना, पेट्रोल की खपत महीने की दो सौ तीन लीटर का है, तो उसका खर्चा कितना है, एक्सपेंडिचर महीने का है दोस्तों दो सौ तीन गुणा बयासी रुपए का। इतने रुपए का इसका खर्चा है दोस्तों तेल का, दो सौ तीन गुणा बयासी रुपए का खर्चा करता है। गुणा मत करो, एक बार लास्ट में करेंगे। पेट्रोल की कीमत पांच परसेंट बढ़ गई बेटा, पांच परसेंट बढ़ गई तो खर्चा भी बढ़ेगा पांच परसेंट। तो अब खर्चा कितना बढ़ गया, आपको नया खर्चा नहीं पूछा, आपको इंक्रीज पूछा है, तो आप कहना सर दो सौ तीन गुणा बयासी गुणा में कर दीजिए एक बटा बीस। पांच परसेंट खर्चा बढ़ेगा, पांच परसेंट का मतलब एक बटा बीस बढ़ेगा। दो से काट लेना दस और दो से काट लेना इकतालीस, यानी आपके सवाल का उत्तर बन गया दो सौ तीन गुणा इकतालीस बटा दस। तो दो सौ गुना इकतालीस गुणा दो सौ करोगे तो ये आएगा बयासी सौ, और इकतालीस गुणा तीन करोगे तो ये आएगा एक सौ तेईस, तो तिरासी सौ तेईस रुपये आ गया। एट थ्री टू थ्री बटा दस, यानी एग्जैक्ट मैं आपको बताऊं ना तो बेटा आठ सौ बत्तीस पॉइंट तीन रुपये खर्चा बढ़ गया, लेकिन पॉइंट तीन इन्होंने नहीं पूछा, इन्होंने कहा निकटतम रुपए तक बताइए, आसपास जो भी रुपया वहां तक ज्ञात कर दीजिए। तो आठ सौ बत्तीस पॉइंट दो रुपये, सॉरी आठ सौ बत्तीस रुपये इतना खर्चा महीने का बढ़ जाएगा। कैलकुलेशन भी बहुत बड़ी नहीं थी सवाल में, बस आप लास्ट में चीज़ों को एक साथ बनाने का प्रयास कीजिए। बढ़िया सवाल दोस्तों। नौ नंबर क्वेश्चन, एक व्यापारी को एक वस्तु 425 रुपए में बेचने पर 15% की हानि होती है। 5% का लाभ अर्जित करने के लिए उसे किस कीमत पर बेचना चाहिए? उसे किस कीमत पर बेचना चाहिए बेटा? 15% सीपी अगर मैं 100 मानता हूं तो आपको पता है दोस्तों कि 15% के लॉस पर ये आर्टिकल 85 का बिकेगा और 5% के प्रॉफिट पर ये आर्टिकल बिकेगा दोस्तों 105 का। तो ये जो सवाल में आपको दिया हुआ है ना 425, ये दोस्तों पिचासी की वैल्यू है और 105 की वैल्यू पूछी गई है। पाँच से काट लीजिए 21, पाँच से काट लीजिए 17, सत्रह दूनी चौंतीस, चौंतीस हाँ आठ पाँच पिचासी, तो पाँच सौ पच्चीस रुपये में बेचिएगा मालिक ये आर्टिकल 525 में बेचिएगा तो आपको 5% का लाभ हो जाएगा, 5% का आपको प्रॉफिट कमा दिया जाएगा। एक और सवाल, How many student have scored less than two third of total marks? कितने ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने कुल अंकों के बेटा टोटल मार्क्स सवाल में 30 दिए हुए हैं, टोटल मार्क्स सवाल में 30 दिए हुए हैं, कुल अंकों से दो तिहाई से कम अंक प्राप्त किए हैं, दो तिहाई से कम।
तीस का दो तिहाई आएगा बीस, तीस का दो तिहाई आएगा बीस, तो बीस से कम नंबर किनके आए हैं बेटा? ये जो बच्चे हैं ना, इनके नंबर बीस से कम आए हैं। दो और आठ दस, सत्रह और आठ पच्चीस, ये पच्चीस बच्चे ऐसे हैं, ट्वेंटी फाइव बालक ऐसे हैं जिनके नंबर दोस्तों दो तिहाई से कम आए। इजी जानकारी। आगे दोस्तों, आगे सवाल और करेंगे, उससे पहले ज़रूरी है आपको हमारे आज के इस इंटरेस्टिंग ऑफर के बारे में जानकारी देना। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर इंडिया के टॉप एजुकेटर द्वारा एसएससी के हर एग्जाम की कंप्लीट प्रिपरेशन आपको करवाई जाती है। तो 22 से 25 तारीख का ये ऑफर चल रहा था, जिनमें अब केवल दो ही दिन बाकी हैं, आज 24 और कल 25। कल बेटा रात तक ये ऑफर आपका पूरा हो जाएगा। इसमें बच्चों मेगा ऑफर में आपको अनअकैडमी प्लस के सब्सक्रिप्शन पर 20% तक का ऑफ प्रोवाइड करवाया जा रहा है। तो अगर आप अनअकैडमी पर कोर्स परचेज करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये सटीक समय है बच्चों, जब आप 20% के आसपास ऑफ अपना ग्रैब कर सकते हैं आज ही। तो प्यारे बच्चों, ये ऑफर दो दिन के लिए है, रेफरल कोड यूज़ कीजिएगा जिससे बच्चों आपको ये मैक्सिमम डिस्काउंट मिल पाए। प्यारे बच्चों, ये Unacademy government exam learning test के जो हमारे मेन बच्चे जिन्होंने एग्जाम पास किया और टॉप रैंक हासिल की, ये उनके नाम आपको दिए गए हैं और इनको रिवार्ड्स और स्कॉलरशिप प्रोवाइड करवाई जा रही है। कंप्लीट फीचर है बच्चों, जिसमें आप live one to one battle कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, एज ए गेम अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। नोट्स एसएससी एग्जाम के लिए बेटा आपको प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं, हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी दोनों के फॉर्मेट में। आइकॉनिक वाले लर्नर्स के लिए, आइकॉनिक वाले बच्चों के लिए हार्ड कॉपी के फॉर्मेट में नोट्स आपको दिए जा रहे हैं। बाकी बच्चा soft copy self study tab में अवेलेबल है, वहां से आप इन्हें डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। आज बच्चों तारीख 24 नवंबर है। आज से आपके लिए प्लेटफॉर्म पर हमारे नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं 24 ऑफ नवंबर से। तो बेहतरीन जानकारी के लिए बच्चों आप लोग बेहतरीन पढ़ाई के लिए आज ही प्लस पे सब्सक्राइब करें। हमारा ऑल इंडिया रैंकर बैच आ रहा है आज से, जिनमें कंप्लीट प्रिपरेशन आपको करवाएंगे। लक्ष्य सीएचएसएल का बैच आ रहा है बच्चों 24 नवंबर से। एम जीडी कांस्टेबल का बैच आ रहा है, टारगेट एमटीएस का बैच आ रहा है, आस्के डाउट का फीचर आपको मिलता है। तो अनअकैडमी प्लस या आइकॉनिक पे सब्सक्राइब करने के लिए आप लोग Sumit Goyal Sir कोड का यूज़ करें। अगला सवाल है बच्चों आपके लिए बहुत बढ़िया, टाइम एंड वर्क का सवाल है जी। टाइम एंड वर्क का 11 नंबर क्वेश्चन को सब बच्चे ट्राई कर दीजिए। ओरिजिनल पेपर के पूछे हुए सवाल, ओरिजिनल एग्जाम की जानकारियां। ए बी सी किसी काम को आठ, दस और बारह दिन में कर सकते हैं। सब लोगों का उत्तर आना चाहिए ठीक से।
सवाल बहुत आसान है, वेरी गुड। ए किसी काम को आठ दिन में करता है दोस्तों, बी उस काम को दस दिन में करता है और सी उस काम को बारह दिन में करता है। बारह और दस का एलसीएम आ गया साठ, लेकिन इसमें अभी दो की कमी है एक सौ बीस। एफिशिएंसी आ गई पंद्रह, बारह और दस। दोस्तों तीनों ने मिलकर एक साथ काम पूरा किया। देखो एक साथ काम पूरा करते हैं, एक साथ काम पूरा करते हैं तो टाइम का कोई इश्यू नहीं है। तीनों लोगों ने सेम टाइम के लिए काम किया है, तो सेम टाइम के लिए काम किया है तो बच्चों पैसा जो बटेगा वो एफिशिएंसी के रेशो में बढ़ जाएगा। भाई वैसे तो पैसा बढ़ता है काम के हिसाब से, काम डिपेंड करता है एफिशिएंसी और टाइम, टाइम बराबर है तो एफिशिएंसी में बांट दीजिए। तो पचपन सौ पचास रुपए वैल्यू है सैंतीस की। हमने पूछा बी का हिस्सा बताइए, बारह का वैल्यू ज्ञात करने। सैंतीस एकम सैंतीस, एक सौ पिचासी, पाँच बारह, पंद्रह बारह, एक सौ अस्सी, अठारह सौ रुपये उत्तर बनेगा। Eighteen hundred is the correct answer. बहुत सारे बच्चों ने आंसर दिया, काफ़ी अच्छी बात है ये। मेंसुरेशन, सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक गोले के आयतन और सात सेंटीमीटर त्रिज्या और दस सेंटीमीटर ऊंचाई वाले शंकु के आयतन में अंतर क्या है? दो चीज़ों का वॉल्यूम ज्ञात करना है, उनका डिफरेंस आपको बताना है। दो चीज़ों का वॉल्यूम ज्ञात करना है और अंतर आपको बताना है क्या बनना चाहिए।
सात सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक गोले के आयतन, तो गोले का आयतन तो आप जानते ही हैं चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है, आर का मतलब सात है, माइनस शंकु का आयतन होता है एक बटा तीन pi r square h, r square का मतलब सात का स्क्वायर और एच का मतलब दस है दोस्तों। कॉमन क्या क्या आ सकता है ले लीजिए, एक तो एक बटा तीन कॉमन आ जाएगा, पाई का मतलब बाईस बटे सात कॉमन आ जाएगा, आर सात का स्क्वायर उनचास कॉमन आ जाएगा, बस और तो नहीं आ सकता। तो यहां एक तो बच गया चार, एक बच गया सात, ठीक है। इसमें एक बटा तीन भी आ गया, पाई भी आ गया, सात का स्क्वायर भी आ गया, दस बच गया। यानी दोस्तों एक बटा तीन गुणा बाईस बटे सात गुणा उनचास गुणा अट्ठाईस में से दस गए अठारह, तीन से काट देना छह बार कट जाएगा, ये काट देना सात बार कट जाएगा, तो आपके सवाल का बयालीस दूना चौरासी गुणा ग्यारह, नाइन ट्वेंटी फोर आंसर बनेगा, नौ सौ चौबीस आपके सवाल का उत्तर बनेगा। कैलकुलेशन को माइंड माइंड में करने का प्रयास किया करो, जितना हो पाए उतना चीज़ों को तेज गति में करने का प्रयास करना। मेंसुरेशन का कंसेप्ट डायरेक्ट फॉर्मूले पर डिपेंड करता है, फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए। ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री सिर्फ सवाल लिख रहा हूं, सॉल्व तो आप लोग करेंगे। तीन sec square theta plus tan theta minus सात बराबर जीरो, थीटा जीरो और नाइन्टी के बीच में एग्जिस्ट करता है। तो हमसे पूछा गया भैया टू साइन थीटा प्लस तीन कॉस थीटा बटा में cosec theta plus sec theta, जल्दी से बता दो मान क्या बनेगा, जल्दी बता दो मान क्या बनेगा। इससे तो इजी क्या ही करोगे हैं। तीन sec square theta plus tan theta, theta का मान पैंतालीस कर लें क्या, चार और तीन सात, एक सॉरी तीन दूनी छः और एक सात में सात गए जीरो। थीटा पैंतालीस पे सेटिस्फाइड कर रहा है। देखिए आप थोड़ी वैल्यू को समझने का प्रयास करें। टेन थीटा और ये सात और ये जीरो, तो टेन का मान कोई ऐसा चाहिए जिसमें रूट राट ना आते हो। तो टेन जीरो तो मुझे लेना नहीं है, जीरो से बड़ा थीटा है, नाइन्टी पे कम है तो बच गए तीस, पैंतालीस, साठ। ट्राई करते हैं, तीस और साठ पे रूट बनता, तीस और साठ पे रूट बनता तो रूट में फिर कहानी जीरो के इक्वल बन नहीं पाती बेटा। तो पैंतालीस मान मान लेंगे, पैंतालीस। अगर मैं थीटा को पैंतालीस मानता हूं, सुनो क्या बनेगा, तीन सेक थीटा सेक पैंतालीस रूट दो, उसका स्क्वायर करूंगा दो प्लस एक माइनस सात, छः एक सात में सात गए जीरो। दोस्तों अपने सवाल में ये बात तो कभी संभव ही नहीं है। अब आपने बात को चेक किया, टू साइन थीटा दो गुणा साइन पैंतालीस, साइन पैंतालीस का मतलब एक बटा अंडर रूट दो साइन पैंतालीस। तीन कॉस थीटा, कॉस का मतलब एक बटा अंडर रूट दो बटा में कोसेक पैंतालीस का मतलब रूट दो और सेक पैंतालीस का मतलब भी हो गया रूट दो। ऊपर एलसीएम लोगे बनेगा पांच बटा रूट दो और ये आ गया दो रूट दो। इनका बच्चों आपस में गुणा बन जाएगा पांच बटे चार। सी आपके सवाल का उत्तर बन जाएगा। ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यू को पुट करके डायरेक्ट आप ये बात चेक कर पाएंगे। वैसे बच्चों इस सवाल को देखने का तरीका डायरेक्ट एक ये भी होता है कि आप सेक की जगह पे, इस सेक की जगह पे one plus tan square theta लिखकर क्वाड्रिक इक्वेशन बनाकर उससे अपने सवाल को सॉल्व कर दीजिए। क्वाड्रिक इक्वेशन को बनाकर उससे अपने सवाल को सॉल्व कर दीजिए, वो भी तरीका आपके लिए सही है, पर वो टाइम टेकिंग है। डायरेक्ट मान को एज्यूम करना आपके लिए आसान पड़ेगा। इजी बात। ज्योमेट्री तो आपने क्लास में बहुत हाई लेवल की पढ़ी है, लेकिन दोस्तों ये एंगल बाइसेक्टर का सवाल है। एंगल बाइसेक्टर की कॉमन सी थ्योरम है, सब लोग ट्राई कर दीजिएगा। पेपर बहुत ज़्यादा ऐसे अजीब नहीं आता है बच्चों, लेवल की जानकारियां ही आती हैं। ट्रायंगल एबीसी में बी का समद्विभाजक एसी को बीडी पर मिलता है। AC B AB BC AC के मान दिए हुए एडी का मान ज्ञात करना है। किसी भी ट्रायंगल में किसी भी एंगल का बाइसेक्टर सामने वाली भुजा को उसी अनुपात में तोड़ता है जिसमें वो भुजाएं, जिसमें वो एंगल बना होता है। बड़ी नॉर्मल सी ये थ्योरम है। ए बी और सी। एंगल बी का बाइसेक्टर है, ये बी का बाइसेक्टर है, दोनों एंगल को सेम सेम तोड़ रहा है, डी पर कटता है। ए बी की वैल्यू 12 है दोस्तों, ए बी की वैल्यू 12 है, बी सी की वैल्यू 18 है।
तो आप ये बात जानते हैं कि अगर ये 12 है, ये 18 है, तो इनका अनुपात भी दो तीन ही बनेगा। एडी और डीसी का अनुपात भी दो तीन बनेगा। ये पूरी भुजा एसी 15 है, तो 15 को अगर दो तीन में तोड़ूंगा, ये 6 और ये 9, 6 और 9 बनेगा। एडी का मान पूछा है 6 बोल दीजिए, डीसी का पूछता आप 9 बोल देते हैं। आप रेशो समझिएगा, किसी भी एंगल का बाइसेक्टर सामने वाली भुजा को उसी अनुपात में तोड़ता है जिसमें ये भुजाएं दी जाती हैं, और कोई अलग बात आपको ट्राई नहीं करनी है। सवाल नंबर 15, जिसके हिस्से में ये पेपर आया होगा, बाद में वो बहुत पछताया होगा, नॉर्मलाइजेशन का मामला उन्हें खराब कर दिया होगा, नॉर्मलाइजेशन में मामला गड़बड़ हो गया होगा। राज्य ए सी ई में मिलाकर युवाओं की संख्या, ए सी ई बेटा ए सी ई में युवा इसमें है 12 और 11.5 और 9 ये है, तो 12 और 11 23.5, 23 और 9 32.5 आ गया जी, 32.5 का अनुपात पूछा है, अनुपात पूछा है। बी सी डी में एम्प्लॉयड, बी में है 7, सी में 17 और डी में 7.5, ये 24.5 है दोस्तों। पॉइंट से पॉइंट तो कट ही जाएगा, मतलब नहीं है, 5 से काट लो, पाँच छिक्का तीस, पाँच पाँच पच्चीस, पाँच चौका बीस, पाँच निम पैंतालीस, पैंसठ अनुपात फोर्टी नाइन उत्तर सवाल का बी बनेगा। ये डी I S S C में इसी लेवल की इजी बनती है, चिंता नहीं करनी है। ज्योमेट्री बताइए दोस्तों, ज्योमेट्री मैं आपका इंतजार कर रहा हूं, इस सवाल का उत्तर मुझे आप सबसे चाहिए, आप सबसे ही आंसर चाहिए दोस्तों, आप सबसे। बिंदु P से एक वृत्त पर स्पर्श रेखा खींची जाती है जो वृत्त को T पर इस प्रकार मिलती है कि PT 10.5 है। एक छेदक रेखा, एक सीकेंट लाइन है PAB, जो A और B पर बिंदु पर वृत्त को काटती है। PA 7 है, AB की लंबाई ज्ञात करनी है। इसके लिए हमें एक सर्किल बनाना होगा, बिल्कुल गोल चक्कर वाला। ये दोस्तों मैंने एक सर्किल बना दी सामने, इससे थोड़ी दूर दूर कितने जंगल आज।
यहां एक पॉइंट है पी, पी से वृत्त पर एक आपने बनाई दोस्तों टेंजेंट लाइन, ये मैंने टेंजेंट लाइन डाल दी इसके ऊपर पीटी, और पीटी का साइज कितना है दस पॉइंट पांच। एक बेटा बनाओ छेदक रेखा, छेदक रेखा मतलब जो इस सर्किल को काटते हुए जा रही है, ऐसा सर्किल को पी ए और बी पर काट रही है, लाइन का नाम पी ए बी हो गया। पी ए सात है, आप ये वाला पार्ट एक्स मान लो, तो आपको ये थ्योरम आती होगी बेटा कि पीटी का जो स्क्वायर बनेगा पी ए गुणा पी बी, बाहर की लाइन गुणा पूरी लाइन, बाहर की लाइन गुणा पूरी लाइन, पीटी स्क्वायर बराबर पी ए गुणा पी बी। तो पीटी का स्क्वायर कितना बन गया दस पॉइंट पाँच गुणा दस पॉइंट पाँच, पी ए का मान सात था ही और पी बी मुझे पता नहीं है, मैंने सेवन प्लस एक्स लिख दिया, पी बी मतलब सेवन प्लस एक्स बनेगा दोस्तों। सात से कट पाएगा, सात एकम सात, एक पॉइंट पाँच बार, सात प्लस एक्स बराबर साढ़े दस और पाँच पॉइंट पच्चीस, पंद्रह पॉइंट पिचहत्तर, यानी एक्स आ गया दोस्तों आठ पॉइंट पिचहत्तर। आपसे एक्स का मान पूछेंगे तो एक्स बी आ जाएगा आठ पॉइंट पिचहत्तर। इस भुजा की एक्स वाली साइड की, एक्स वाली साइड की लंबाई आ गई दोस्तों आठ पॉइंट पिचहत्तर, eight point seventy five. Seventeen number सवाल, यदि कोई संख्या 624 से डिविजिबल है, कोई नंबर ऐसा है जो 624 से विभाज्य है, शेष तिरपन होगा, वही संख्या 16 से विभाज्य करेंगे तो रिमाइंडर क्या बनेगा? देखो 624 तो पूरा पूरा थोड़ा से कट रहा है क्या? सोलह चौतिया अड़तालीस, एक सौ चौवालीस कट रहा है बेटा, ओ पूरा पूरा कट रहा है। तो इसका मतलब तिरपन को ही आप 16 से डिवाइड कर लीजिए, सोलह तिया अड़तालीस और रिमाइंडर कितना बच गया पाँच। ये जो रिमाइंडर बचता है, रिमाइंडर तिरपन, इसी में सोलह का भाग कर लो, इसी में सोलह का भाग कर लिया तो आपका रिमाइंडर कितना आ गया पाँच। प्रॉफिट एंड लॉस कीजिएगा, देखते हैं लाभ होता है हानि होती है सवाल करने के बाद। एक बार ये सवाल सब बच्चे ट्राई कर दो बेटा। एक वस्तु का अंकित मूल्य छह सौ पच्चीस रुपये है, बत्तीस परसेंट का डिस्काउंट देने के बाद में पच्चीस रुपये का लाभ हुआ, लाभ परसेंटेज ज्ञात करना है। बच्चों लाभ परसेंटेज ज्ञात करने के लिए आपको सीपी ज्ञात करना पड़ेगा, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस का जब भी कभी परसेंटेज ज्ञात किया जाता है तो सीपी बोले तो कॉस्ट प्राइस पे ज्ञात किया जाता है और वो आपको पता होना जरूरी है। मार्क प्राइस।
छह सौ पच्चीस रुपए। सेलिंग प्राइस होगा। देखो अगर तुमने 32 परसेंट की डिस्काउंट किया है बेटा तो यकीनन आपने ये आर्टिकल 68 परसेंट का बेचा होगा, 68, अड़सठ दो सत्तर और तीस सौ, सही है। पच्चीस चौका सौ, पच्चीस पच्चीस छह सौ पच्चीस, चार से सत्रह बार तो पच्चीस, पाँच सौ से पाँच सौ से पिचहत्तर कम चार सौ पच्चीस रुपए का बेचा होगा। ये आर्टिकल दोस्तों आपने 425 का बेचा होगा और 425 में से 25 रुपए प्रॉफिट के हैं, प्रॉफिट के 25 रुपए हैं, इसका मतलब ये आर्टिकल तुम्हें 400 रुपए का मिला होगा। क्रय मूल्य 400 रुपए रहा होगा। प्रॉफिट का परसेंटेज ज्ञात करते हैं तो 25 का लाभ हुआ 400 रुपए पर हुआ, गुणा में 100 परसेंट, दो जीरो काट दीजिए, छह सही एक बटा चार परसेंट का लाभ हुआ। प्रॉफिट के परसेंटेज की बात करोगे तो एग्जैक्ट पूछेंगे तो मैं 6.25 परसेंट भी कह सकता हूं, और निकटतम पूर्णांक की बात बोली गई है तो सी इस सवाल का उत्तर कर सकते हैं। जो बच्चे डेली प्रैक्टिस करते हैं वो इन सवालों को पेपर में कर पाएंगे बेटा। रेगुलर बेस पे प्रैक्टिस करते रहिएगा, अभ्यास करते रहिएगा, रिजल्ट आपका शानदार आएगा, इस बात में कोई दो डाउट नहीं है बेटा। ए बी से आठ साल छोटा है, चार साल पहले उनकी आयु एक अनुपात दो के अनुपात में थी। बी की वर्तमान आयु वर्षों में क्या है? बी की वर्तमान आयु क्या है बताओ फटाफट से। क्या आप सब लोगों को ये बात पता है, क्या आप सब बच्चे ये बात जानते हैं कि एज का डिफरेंस कभी भी चेंज नहीं होता? एज का डिफरेंस कभी भी चेंज नहीं होता। चार साल पहले, फोर ईयर बिफोर, ए और बी की एज है ना, उनका रेशो था एक दो। एग्जामिनर कह रहा है वो आठ साल का डिफरेंस है। बच्चों आज अगर आठ साल का डिफरेंस है तो चार साल पहले भी आठ साल का ही डिफरेंस था, तो इसका मतलब ये एज आठ और ये एज सोलह। तो चार साल पहले बी सोलह साल का था, तो आज प्रेजेंट में ये हो जाएगा बारह साल का और ये हो जाएगा बीस साल का। मैंने पूछा बताइए बी की वर्तमान एज कितनी है, तो बी की वर्तमान ट्वेंटी आएगी बेटा, बीस आपके सवाल का उत्तर बनेगा। क्या ही तो बात है सवाल में।
ये बताओ, सात का सबसे छोटा गुणज कौन सा है, सात का मल्टीपल कौन सा है जिसे आठ नौ बारह पंद्रह से डिवाइड करें तो प्रत्येक स्थिति में पांच बचे। सात का गुणज, सात का गुणज चाहिए ऑप्शन में, सात पांच पैंतीस एक पांच, ये सात का मल्टीपल है ही नहीं। सात एकम सात, ये भी सात का मल्टीपल नहीं है। सात एकम सात तीन आठ, सात पैंतीस तीन आठ, हाँ ये सात का मल्टीपल है। और यहाँ सात या इक्कीस चार दो, ये भी नहीं है। सात का मल्टीपल तो एक ही ऑप्शन है, सात का मल्टीपल तो एक ही ऑप्शन है, और तो आपको सोचना भी नहीं है। लेकिन तरीका समझो बेटा, मैं कह रहा हूं आठ नौ बारह पंद्रह से डिवाइड करने पर पांच बचे, तो आठ नौ बारह पंद्रह से अगर मैं डिवाइड करूं ना तो प्रत्येक स्थिति में रिमाइंडर फाइव आए, रिमाइंडर फाइव आए। तो बेटा अगर ऐसा नंबर आपको ज्ञात करना हो ना, अगर तुम्हें ऐसा नंबर ज्ञात करना हो ना, तो आप ये कहना सर तरीका होता है LCM of eight nine twelve fifteen plus पाँच, ये स्मॉलेस्ट नंबर होता है, स्मॉलेस्ट नंबर। अगर छोटी से छोटी संख्या पूछे, अगर छोटे से छोटा नंबर पूछे तो आप आठ नौ बारह सत्रह का एलसीएम लेके पांच जोड़ दीजिए, उनमें पांच से भाग जाएगा। आपने कहा सर सॉरी इनसे डिवाइड करने पर पांच बचेगा। बारह और पंद्रह का एलसीएम आ गया साठ, यहां पे गुणा करोगे एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में चार तो है बेटा, एलसीएम आ गया तीन सौ साठ प्लस पांच। लेकिन आपने कहा सर कुछ और भी कंडीशन आएगी, तो बेटा जब एनी नंबर पूछे ना, कोई और नंबर भी ऐसा पूछे तो आप 360 के प्लस फाइव कर लीजिएगा। जब भी कभी आपको ऐसा कोई नंबर ज्ञात करना हो ना तो आप 360 के प्लस फाइव कर लेना। वैसे तो ऑप्शन से बात बन जाती है, तरीका बता रहा हूं। 360 के प्लस पाँच कर लेना। सर ये के का मान क्या आएगा, के का मान समझ में नहीं आ रहा, के के मान की जगह क्या लिखूं? तो सुनिएगा, मेरे को संख्या चाहिए वो सात का मल्टीपल चाहिए, सात का। आप इसमें सात का भाग दो, सात का भाग दोगे तो सात पांच पैंतीस एक जीरो, सॉरी पांच जीरो। तो अगर मैं इस सवाल में सात का भाग दूंगा तो रिमाइंडर आ रहा है तीन, तीन सौ सत्तावन के, ये तो पूरा पूरा कट गया सात से, तीन के प्लस पांच ये वाली बात सात से कटनी चाहिए।
प्यारे बच्चों देखो ये सात से कट रहा है, सात पाँच पैंतीस, सात कट रहा है। ये चीज भी सात से कटनी चाहिए, ये बात भी सात से कटेगी तो आपका नंबर सात का मल्टीपल आएगा, आपका नंबर सात का मल्टीपल आएगा। आपने कहा अगर मैं के की जगह एक रखता हूं, तीन और पांच आठ, आठ नहीं कट रहा, दो रखूंगा छह पांच ग्यारह नहीं कट रहा, तीन रखूंगा नौ पांच चौदह कट रहा है। के का मतलब तीन रखने पर नौ पांच चौदह सात से कट पा रहा है, तो के का नंबर क्या हो गया तीन। नंबर क्या बनेगा तीन सौ साठ गुणा तीन एक हजार अस्सी, पांच जोड़ूंगा एक हजार पिचासी, one zero eight five is the correct answer. B आपके सवाल का उत्तर आना चाहिए, B should be right answer, B should be correct answer, कोई चिंता की बात ही नहीं है। दो ट्रेनों की गति का अनुपात दो अनुपात सात है। पहली ट्रेन पांच घंटे में ढाई सौ किलोमीटर चलती है, दूसरी ट्रेन सॉरी दोनों ट्रेनों की गति का योग क्या बनेगा? स्पीड का रेशो दिया हुआ है दो, दो सात। पहली ट्रेन पांच घंटे में ढाई सौ, यानी इसकी स्पीड आ गई पचास किलोमीटर पर आवर। तो पचास अगर दो की वैल्यू है, योग पूछा है नौ की वैल्यू पूछी है, पच्चीस निमा दो सौ पच्चीस, two twenty five kilometre per hour. D आपके सवाल का उत्तर। डायग्राम ठीक से बनाकर दिया हुआ है, थोड़ी सफाई के लिए मैं डायग्राम आपके सामने एक बार फिर से क्रिएट कर देता हूं ताकि आपको ना आए। ये देखो, ये डायग्राम है, नाम दिए गए दोस्तों, इस पॉइंट पे दिया हुआ है बी, इस पॉइंट पे दिया हुआ है ए, ये दिया हुआ है सी और ये दिया हुआ है डी।
एसी और बीडी बच्चों दो कॉमन टेंजेंट हैं, आप जानते हैं ये होती है डीसीटी डायरेक्ट कॉमन टेंजेंट। यहाँ पे आपको सवाल कह रहा है प्रत्येक की त्रिज्या सात है, मतलब ये रेडियस है बच्चों सात है और इसकी रेडियस भी क्या है सात है। बीडी की लंबाई 48 है, ये बीडी की लंबाई 48 है, ये दोस्तों बीडी की लंबाई है 40। ये बीडी अगर 48 है तो मैंने आपसे पूछा कि आप एसी की लंबाई ज्ञात कीजिएगा, एसी की लंबाई ज्ञात कीजिएगा। बच्चों ए और सी की लंबाई ज्ञात करनी है, सवाल मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, सब लोग कर पाएंगे, पूरी पूरी उम्मीद है। इतना इजी तरीका बनाओगे। ये दोनों के केंद्रों के बीच की दूरी आ गई बेटा, ये दोनों के केंद्रों के बीच की दूरी आ गई और यही एसी का मान होगा, यही एसी का मान होगा बच्चे। वैसे देखो आप बीडी स्क्वायर का जानते हैं फॉर्मूला क्या होता है बेटा? ये जो बीडी स्क्वायर है, ये जो इनकी कॉमन टेंजेंट है, इसका फॉर्मूला होता है डी स्क्वायर, दोनों केंद्रों के बीच की दूरी, दोनों केंद्रों के बीच की दूरी माइनस होता है बेटा R one plus R two का स्क्वायर, दोनों के केंद्रों के बीच की दूरी डी वन डी, और ये होता है R one plus R two का स्क्वायर। बीडी का मतलब मुझे पता है 48 का स्क्वायर है, डी स्क्वायर, डी तो मुझे ज्ञात करना है, आर वन और आर टू फोर्टीन का स्क्वायर हो गया, यानी डी स्क्वायर कितना बनेगा तेईस सौ चार प्लस एक सौ छियानवे, डी स्क्वायर की वैल्यू आ गई पच्चीस सौ और डी का मतलब कितना आ गया पचास। ये डी कुछ और नहीं है, ये दोनों के बीच की, केंद्रों के बीच की दूरी है, इसी का मान पचास आएगा बच्चों। आप राइट एंगल ट्रायंगल से भी बात बना सकते हैं, ट्रिपलेट को देखकर भी आइडिया हो जाएगा। वैसे ये फॉर्मूले भी आपको याद होने चाहिए बेटा। कॉमन टेंजेंट का कंसेप्ट आपने ज्योमेट्री की क्लास में पढ़ा है, ये आपको याद होना चाहिए। ये क्या है भाई? अच्छा, कुछ वैल्यूज आपको दी गई हैं, वैल्यूज को देखकर सवाल बनाना है।
X plus Y plus Z ग्यारह है, x plus Y plus Z क्या है दोस्तों ग्यारह, X Y plus Y Z plus Z X की वैल्यू आपको दी गई है माइनस का छः, X cube plus Y cube plus Z cube ये दिया हुआ है सोलह सौ चार और आपसे पूछा गया है एक्स वाई जेड की वैल्यू क्या बनेगी। लगाओ फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला होता है जी X cube plus Y cube plus Z cube minus तीन एक्स वाई जेड बराबर होता है X plus Y plus Z, अंदर में होता है X plus Y plus Z का होल स्क्वायर माइनस तीन गुणा एक्स वाई वाई जेड और जेड एक्स। ये अलजेब्रा का एक कॉमन सा फॉर्मूला है जो आपने बहुत जगह पढ़ा होगा, डायरेक्ट इसको यूज करना है बेटा। X cube plus Y cube plus Z cube का मान मुझे दिया हुआ है सोलह सौ चार, तीन एक्स वाई जेड ये तो मुझे ज्ञात ही करना है, कर लेंगे। एक्स वाई जेड की वैल्यू दी, एक्स वाई जोड़कर दिया हुआ है ग्यारह, इसका स्क्वायर बनेगा एक सौ इक्कीस, माइनस का तीन और माइनस का छह करोगे प्लस का अठारह, तो ये बन गया बच्चों ग्यारह गुणा वन थ्री नाइन। तीन एक्स वाई जेड कितना आएगा तो आप कहिएगा सोलह सौ चार माइनस नौ एक कम नौ, नौ तीन बारह का मतलब एक हासिल, तीन और एक चार और एक पाँच और एक पंद्रह सौ उनतीस। तो एक्स वाई जेड आ गया दोस्तों पिचहत्तर बटा तीन, पच्चीस is the correct answer. A option को लॉक कर दीजिए, यही आपके सवाल का उत्तर। कॉट बी बराबर बारह बटे पांच है, सेक बी का मान बताओ। जिसने त्रिकोणमिति एडवांस नहीं पढ़ी वो भी कर पाएगा, वो भी ये बात जानता है कि कॉट बी अगर बारह बटे पांच है, मतलब कि अगर राइट एंगल ट्रायंगल की बात की जाए, ये अगर बी है दोस्तों कॉट बी, तो कॉट बी आप जानते हैं लाल बटे कक्का, और बच्चे इंग्लिश मीडियम वाले पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा एच एच बी, ये बात भी आप लोग जानते हैं। तो हमें ये बात पता है दोस्तों कॉट बी कॉट ए के बारे में। कॉट क्या होता है? आधार बटे लंब। तो आधार पांच है, लंब बारह है, तो तेरह आएगा, ये तेरह आएगा। हमने पूछा सेक बी, सेक बी होता है बच्चे, सेक बी क्या होता है? हाइपोटेनियस बटे बेस, तेरह बटे पांच उत्तर बन जाएगा, तेरह बटे पांच उत्तर बन जाएगा। और तुम्हें कुछ करना नहीं है, डायरेक्ट वैल्यू पुटिंग का ही सवाल था। आखिरी सवाल पेपर का, एक बैग में व्हाइट और काले मोबाइल हैं, मोबाइल कवर है, एक तो व्हाइट है मोबाइल के कवर और एक बच्चों ब्लैक है मोबाइल के कवर।
चार अनुपात सात में दिए गए हैं, 280 काले हैं, ब्लैक अगर 280 हैं तो सफ़ेद कितने हैं, 40 गुना है, 160 बनेंगे। रेशो का सवाल है, बताने की नीड नहीं है, माइंड माइंड में सवाल कर सकते हो बच्चे। ये इस पेपर की जानकारी हो गई जी कंप्लीट। उम्मीद करता हूं बेटा जो 25 सवाल आपने इस क्लास में पढ़े वो ओरिजिनल आपके एग्जाम के लेवल के आपको समझ में आए होंगे। ऐसा कंटेंट आप ठीक से ट्राई कर पाएंगे। अभी इतना ही बेटा, बाकी एक और पेपर कल पढ़ेंगे। आज के धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद, जय भारत। सब ख्याल रखिए अपना।